नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। आज हम आपसे, जी हाँ, आपसे तमाम भारतीय नागरिकों से पूछेंगे कुछ सुलगते हुए सवाल जो बहुत बड़े होकर खड़े हैं भारतीय लोकतंत्र के सामने। ऐसे सवाल जिनका जवाब खोजे बगैर हम, आप, हमारा देश आगे बढ़ नहीं सकता। शायद इसे पीछे ढकेलने वाली ताकतें पीछे ले जाएंगी। सबसे पहले, क्या आप अपने प्यारे भारत को नफरत पर आधारित देश बनाना चाहते हैं? एक ऐसा देश जहां चारों तरफ नफरत का कारोबार हो, नफरत वाले ट्वीट हों, नफरत फैलाने वाले लोग सड़कों से लेकर तमाम जगहों पर अपना दावा ठोक रहे हों। दूसरा सवाल, क्या आप चाहते हैं कि इस देश में भीड़ को ही सही और गलत तय करने का अधिकार होना चाहिए? कोई भी भीड़ समूह में आकर लिंचिंग करने यानी भीड़ द्वारा पीट पीट कर मारने की जो प्रवृत्ति है उसे नए कानून के तौर पर, देश के नए नॉर्मल के तौर पर स्थापित करें हमारे बीच में? क्या आप अपने मुल्क, अपने वतन, अपने प्यारे भारत में चाहते हैं कि लोकतंत्र की जगह भीड़तंत्र हावी हो? तीसरा सवाल, क्या आप चाहते हैं कि जो फिल्में हम देखते हैं, जो एंटरटेनमेंट हम देखना चाहते हैं, जो मनोरंजन की पूरी की पूरी इंडस्ट्री है, वह वहां से लेकर विज्ञापन तक में क्या देखें, क्या दिखाएं, क्या शूट करें, इस पर सिर्फ मुट्ठी भर उपद्रवी तत्वों का दखल हो, वे ही निर्धारित करें कि फिल्म में क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए, यहां तक कि विज्ञापनों में भी क्या कंपनी दिखाना चाहती है, क्या ब्रांड आगे बढ़ाना चाहते हैं, इसे तय करने का काम भी क्या मुट्ठी भर लोग, कुछ सांसद, कुछ विधायक वही तय करें? क्या आप सोचते हैं कि जो सरकारें हैं जिन्हें हमें चुना है, चाहे वो केंद्र की सरकार हो या तमाम राज्य सरकारें, वे बदले की कार्रवाई को ही अपना मूल मंत्र माने और खास तौर से एक समुदाय विशेष, यहां पर विशेष रूप से मैं जिक्र करना चाहूंगी कि मुसलमानों को निशाना बनाकर हिंदू को बरगलाए, उन्हें हिंसक बनाए।
ये सारे सवाल और इस तरह के अनगिनत सवाल इस समय भारतीय लोकतंत्र के सबसे बड़े सवाल हैं, जिनसे मुंह चुराए कर ना तो सत्ता कोई आगे देश को बढ़ा सकती है, ना बतौर नागरिक हम और आप चैन की जिंदगी जी सकते हैं। आप सोचेंगे, शायद सोच रहे हो ठीक जैसे मैं सोच रही हूं, कि यह सब कुछ जो हमारे इर्द गिर्द हो रहा है, एक के बाद एक दूसरी नफरत फैलाई जा रही है, इससे फायदा किसको होगा, कहां कौन फायदे में रहेगा? जिस तरह से इसके पीछे की जो कहानी है उस पर जो बात होनी चाहिए, उस पर समग्रता से यानी कॉम्प्रिहेंसिव ढंग से जो बातचीत होनी चाहिए वह नहीं आ रही। हो यह रहा है कि एक एक करके जो घटनाएं आ रही हैं उन पर हम रिएक्ट करते हैं। एक कड़ी को दूसरी कड़ी से किस तरह से जोड़ा जा रहा है या जुड़ी हुई है, इस पर बातचीत बहुत कम है। और शायद यह बहुत ज़रूरी है समझना कि यह नफरत का कारोबार फैलाने वाले लोग, फैलाने वाला पूरा तंत्र दरअसल क्या चाहता है, इसका एजेंडा और इसका लक्ष्य क्या है। त्योहारों का मौसम है, लिहाजा हमें दिखाई देता है कि तमाम तरह के विज्ञापन इस समय आ रहे हैं। तमाम कंपनियां मार्केटिंग की नई-नई रणनीति अख्तियार करते हुए अपने, अ, लोगों तक जा रही हैं, प्रचार प्रसार कर रही हैं। लिहाजा इसमें विज्ञापनों पर जिस तरह से ध्रुवीकरण हुआ, जिस तरह से नफरत का पूरा का पूरा कारोबार चलाया जा रहा है, उस पर बात करना बेहद ज़रूरी है। सबसे पहले बात fab india की। fab india दिवाली पर एक नया कलेक्शन लेकर आई, उसका नाम दिया जश्न रिवाज। जश्न रिवाज पर खूब हंगामा बरपा हुआ। बताने की कोशिश हुई कि जश्न रिवाज उर्दू का शब्द है और उर्दू के शब्द को क्यों हिंदू के त्योहारों से जोड़ा गया। मानो तमाम बातें ऐसे हो रही थीं तो लग रहा था कि नज़ीर अकबराबादी की ये लाइनें भारत की ज़मीन पर लिखी ही नहीं गईं, जहां वह पूरे गर्व से कहते थे, हर एक मकाम में जला फिर दिया दिवाली का, हर एक तरफ हुआ उजाला दिवाली का। इस तरह की अनगिनत नज़में, शेर, शायरी हमारे और आपके बीच इस देश में पनपी हैं। लेकिन क्या कहा जाए, भाजपा के बेंगलुरु से सांसद, भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष तेजस्वी सूर्या ने जब इस विज्ञापन पर fab india को कटघरे में घेरा, कहा कि इसका बायकॉट किया जाना चाहिए, तब आपको, हमको पूरे भारत को, और सिर्फ भारत ही नहीं पूरी दुनिया ने देखा कि किस तरह से नफरत fab india पर फैलाई गई और नतीजा सामने, fab india ने घुटने टेक दिए। अपना ये पूरा का पूरा कलेक्शन का नाम उन्होंने जश्न, उर्दू के शब्द जिन पे आप, आपत्ति थी, जश्न रिवाज, उससे वापस ले लिया। मामला यही नहीं रुका, क्योंकि मामला यहाँ रुकना नहीं था। अब आप देखिए, डाबर ने karwachaut पर ब्लीच के विज्ञापन के जरिए एक समलैंगिक जोड़े को दिखाया और यह भी दिखाया कि परिवार में किस तरह से इस जोड़े को मान्यता मिली हुई है। जब ये विज्ञापन आया तभी से खलबली थी और उसके बाद तो मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने इस पे आपत्ति जताई और उन्होंने कहा कि कानूनी कार्रवाई होगी। तुरंत घुटने टेक दिए गए, विज्ञापन वापस ले लिया गया। और आपको याद होगा manyavar का जो विज्ञापन है जिसमें कन्यादान का जो शब्द है उसे कन्यामान से जोड़ने की बात की गई, उस पर भी खूब हंगामा हुआ। मानो कन्यादान को लेके जो लंबे समय से भारत में बहस रही है, तमाम लड़कियां, तमाम महिलाएं इस पर सवाल उठाती रही हैं, वे सारे सवाल, वे सारी डिबेट, सारी बहस बेमानी हो गई। यह बताया गया कि अगर हम कन्यादान पर सवाल उठाएंगे तो हिंदू धर्म और संस्कृति खतरे में पड़ जाएगा। यहां जो सबसे अहम सवाल है, यह सारी की सारी मानसिकता हिंदू धर्म को, हिंदुओं को बहुत कमजोर ढंग से पेश करती है। वह बताती है कि जैसे ही जश्न रिवाज शब्द आया, दिवाली खतरे में पड़ गई। जैसे ही एक समलैंगिक जोड़ा सामने आया, karwachaut संकट में फंस गया। जैसे ही कन्यादान की जगह कन्यामान शब्द का इस्तेमाल किया गया, हिंदू धर्म और संस्कृति की धज्जियां उड़ने लग गईं। और आप पाएंगे कि जिस तरह का विरोध हुआ, जिन लोगों ने विरोध किया, वे सारे लोग वे हैं जो देश में राजनीतिक मोर्चे पर बहुत सक्रिय हैं, वे चुने हुए प्रतिनिधि हैं, यानी वे फ्रिंज एलिमेंट्स नहीं हैं जिन्हें अभी तक हम कहते थे कि ये वो लोग हैं जिनके बारे में हम जानते नहीं हैं। सारी की सारी बैटिंग वे लोग कर रहे हैं जो के कमान, देश की कमान उनके पास है। आगे के नेता के तौर पर उन्हें भारतीय जनता पार्टी, मोदी सरकार, बाकी राज्य सरकारें पेश कर रही है। वजह क्या यह बड़ा सवाल है। इसी क्रम में prakash jha पर बात करना जरूरी है। prakash jha वेब सीरीज, अपनी जो वेब सीरीज बना रहे हैं, जो जिसका तीसरा चरण आ रहा है, ashram 3, उसकी शूटिंग हो रही थी। उसकी शूटिंग के दौरान बजरंग दल के कुछ उपद्रवी आते हैं, सेट पर तोड़फोड़ करते हैं, prakash jha पर इंक फेंकते हैं। और यहाँ हम आपको याद दिला दें कि ये वही prakash jha हैं जिन्होंने 2016 में जब करण जौहर ने कहा था कि देश में असहिष्णुता बढ़ रही है, उस पर चिंता जताई थी, तब prakash jha सबसे पहले सामने आए थे और उन्होंने इस पूरे घटनाक्रम से इनकार किया था। शायद आज prakash jha समझ रहे हों या prakash jha सरीखे तमाम लोग समझ रहे हैं कि एक ना एक दिन बारी सबकी आनी है। ये जो पूरा माहौल बनाया गया है, जिस तरह से माहौल बनाया जा रहा है कि कोई भी, यहाँ कोई भी में जब हम बोलते हैं तो आपको जो अभी, अ, भाजपा की विवादित नेता, भोपाल से सांसद प्रज्ञा ठाकुर का जो पूरा का पूरा स्टेटमेंट है, जो हम आपको सुनाएँगे अभी, उसमें देखिए कि यहाँ कौन लोग हैं जो तय करते हैं या तय करने की कोशिश कर रहे हैं कि इस देश में आप और हम क्या देखें, क्या सुनें, क्या फिल्म बनाएँ, क्या विज्ञापन बनाएँ। इसमें कहीं से भी भाजपा की जो ये नेता हैं, जो बोलती हैं प्रज्ञा ठाकुर, वो कोई दुविधा छोड़ती नहीं है। आइए सबसे पहले सुनते हैं कि प्रज्ञा ठाकुर ने क्या कहा।
सच तो ये है कि ये लोग मजबूर कर रहे हैं कि हम वो पिक्चर देखें और इन पर कार्यवाही करें, तो कार्यवाही से बचना है। दूसरी बात, देश में रहना है तो किसी भी धर्म के साथ खिलवाड़ नहीं होना, ये सनातन धर्म के साथ खिलवाड़ नहीं चलेगा। कोई भी मत और पंथ अपनी मर्यादा में है, सब रहें, धर्म अपनी मर्यादा में रहता है। और अगर धर्म के विरुद्ध, धर्म एक ही है, सनातन धर्म जिसे कहते हैं, और इस धर्म के विरुद्ध अगर किसी ने खिलवाड़ की तो वो स्वीकार नहीं है।
मैम, उपचुनाव से जोड़कर इसे देखा जा रहा है, कांग्रेस का कहना है कि कांग्रेस आरोप लगा रही है।
ये चुनाव उनाव को कोई मतलब नहीं होता। मैं एक ही बात कहती हूँ कि हम साधु संत कभी पिक्चर नहीं देखते। और अब हमें एक डिपार्टमेंट बनाना पड़ेगा, bharat भक्ति अखाड़ा ये डिपार्टमेंट बनाएगा। कोई भी पिक्चर रिलीज होने के पहले वहां देखी जाएगी, उनको वो एक पूरा कानूनी विधानमंडल बिठाया जाएगा और वो पहले देखेगा, और अगर वो उचित है उसकी स्क्रिप्ट पढ़ेंगे, पहले ही पिक्चर बनने ही नहीं देंगे अगर ऐसा है, और नहीं तो सेंसर बोर्ड में ऐसे लोगों के खिलाफ मैं कार्रवाई करूंगी।
सीएम शिवराज से क्या बात करेंगे, क्या मांग की जाएगी?
मैं पत्र लिखूंगी और जो भी कानूनन है मैं बिल्कुल वो कार्य।
यानी अगर प्रज्ञा ठाकुर, बजरंग दल, सांसद सूर्या या इस तरह के तमाम लोगों की आप बात माने, हम बात माने, तो इस देश में अब एक नया कानून है। यह नया कानून है कि जो भीड़ तंत्र है, जो लिंचिंग मॉब है, वह तय करेगी कि देश में क्या चले, हमारे आपके जीवन में क्या चले। इसी क्रम में इलाहाबाद हाई कोर्ट में उत्तर प्रदेश सरकार ने जो कन्वर्जन वाला कानून है, उस पर जो बहस चल रही है, उसमें जो स्टेटमेंट दिया है, उसमें जो उन्होंने कहा है, वह भी ध्यान देने योग्य है। जिस तरह से उन्होंने साफ-साफ कहा है कि जो कम्युनिटी के हित हैं, जो समुदाय के हित हैं, वह व्यक्ति के हित से ऊपर हैं। यानी मैं बतौर भारतीय नागरिक, मैं बतौर भारतीय महिला किससे शादी करना चाहूँ, किस धर्म में रहना चाहूँ, किससे दोस्ती करना चाहूँ, इसके लिए अगर मेरा समाज तैयार नहीं है, यह समाज कोट अनकोट है, क्योंकि यहाँ समाज की कोई परिभाषा नहीं है। चार समूह, चार गुंडे, चार मवाली इकट्ठे होके मेरे और आपके समुदाय का प्रतिनिधित्व करते हैं। यह लंबे समय से होता आ रहा है। इस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार ने उत्तर प्रदेश हाई कोर्ट में जो बयान दिया है, जो हलफनामा दिया है, उससे बहुत साफ है कि वह चाहते हैं कि भारत में हमारे आपके निजता के जो अधिकार हैं, हमारे आपके जीवन के जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जिसे देश का संविधान पूरी की पूरी इजाज़त देता है, उसके साथ खड़ा हुआ है, उन सब के मायने तभी तक हैं जब तक यह सो कॉल्ड समाज उससे परेशान नहीं होता। यही मानसिकता इस तमाम घटनाक्रम में है। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल यह कि यह जो नफरत फैलाई जा रही है, इससे हासिल किसे और क्या होगा। मामला सिर्फ विज्ञापनों पर या फिल्मों तक ही नहीं रुका है। हम सब जानते हैं कि जो नफरत करने वाली पूरी भीड़ है, जो ट्रोल आर्मी है, वह किस तरह से चुन चुन के लोगों को निशाना पे लेती है। सिर्फ शाहरुख खान के बेटे आर्यन का ही मामला नहीं है, जिस पर लंबे समय से बैटिंग हो रही है। जो कॉरपोरेट मीडिया है वह सुबह से शाम तक नफरत परोस रहा है। जो हाल का मामला है, जिस तरह से हमने देखा कि भारत पाकिस्तान मैच के बाद, जिसमें भारत हार गया, उसके बाद भारत के खिलाड़ी मोहम्मद shami के खिलाफ नफरत उड़ेली गई, उनके ऊपर गालियों की बौछार की गई, बताया गया कि किस तरह से वह देश के लिए नहीं दुश्मन के लिए खेल रहे थे, और इसे कहीं से भी रोकने का काम किसी भी संस्थान से जुड़े हुए व्यक्ति ने नहीं किया, किसी भी जिम्मेदार मंत्री ने नहीं किया, बीसीसीआई ने नहीं किया, किसी ने कोई स्टेटमेंट नहीं दिया कि ये जो नफरत फैलाई जा रही है यह गलत है।
उससे एक बात साफ होती है कि नफरत का पैट्रोनेज या इसको जो वरदहस्त मिला हुआ है वह कहाँ से मिला हुआ है। कहाँ से लोगों को लगता है कि वह एक भीड़ के साथ जाएंगे, हमला करेंगे, ट्वीट पर, ट्विटर पर पूरा ट्रेंड कराएंगे और विजय हासिल कर लेंगे। यह विजय हासिल करने का जो नशा है कि हम यह विज्ञापन वापस करा सकते हैं, यह फिल्म रुकवा सकते हैं, इसकी कड़ी बहुत लंबी है। हाल में ही जिस तरह से बिंदी को हिंदुत्व के साथ जोड़ा गया, पूरा ट्रेंड चलाने की कोशिश की गई कि अगर नो बिंदी नो बिजनेस, यह शायद भारत के लिए बेहद शर्म की बात है, जहां दिखाई दे रहा है कि बिंदी तक पर इस तरह का ध्रुवीकरण करने की कोशिश की जा रही है। यह सब कुछ सोशल मीडिया पर इतने खुलेआम हो रहा है, बिना किसी रोक के हो रहा है कि उससे लगता है कि एक पूरी की पूरी साजिश है भारत की दिशा को मोड़ने की। इस बात पर जरूर ध्यान देना जरूरी है कि यह जो अचानक ही नफरत का सैलाब उमड़ता है, उमड़ाया जाता है, पूरी ट्रोल आर्मी लगती है, एक के बाद एक हमला होता जाता है, सबको दूसरे ढंग का हिंदू बनाने की कोशिश होती है। इसके पीछे फायदा किसे है, क्या सोच है? अगर आप ध्यान से देखिए तो देश की दिशा को बहुत ही खतरनाक ढंग से मोड़ने की कोशिश हो रही है। जिस समय देश में पेट्रोल, डीजल, महंगाई जैसे मुद्दे बहुत बड़े मुद्दे हैं, होने चाहिए, बेरोजगारी बहुत बड़ा मुद्दा होना चाहिए, जिस समय देश में बुनियादी सुविधाओं की जो पूरी की पूरी अवहेलना है, जो मिल नहीं रहा, उस पर चर्चा होनी चाहिए। वहां पर इन तमाम चीजों पर चर्चा होने के बजाय, जहां हम हंगर इंडेक्स पर लगातार दुनिया में सबसे बदनाम देशों में शामिल हो रहे हैं, जहां डेमोक्रेसी इंडेक्स में भारत की स्थिति खराब होती जा रही है, इन तमाम चीजों पर चर्चा करने के बजाय, जवाबदेही सरकारों से हासिल करने के बजाय, आप पाएंगे कि नौजवानों की पूरी की पूरी भीड़ मुड़ रही है देश को भीड़तंत्र में तब्दील करने के लिए, नफरत में उड़ेलने के लिए। क्योंकि अगर हम, आप और जो आने वाली पीढ़ी है वह देश को आगे बढ़ाने के लिए काम नहीं करेगी तो निश्चित तौर पर देश को पीछे ढकेलने वाली जो तमाम ताकतें हैं यह इसे नया नॉर्मल में तब्दील कर देंगी। यानी अमेरिका में 1960 से पहले का जो पूरा का पूरा दौर था, वहां पर अश्वेतों पर जो हमला था वह बहुत ही कॉमन था, उस समय के अमेरिका के लिए नॉर्मल था।
तकरीबन वैसे ही हालात भारत में पैदा किए जा रहे हैं। जो नये भारत का पूरा का पूरा नारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दे रहे हैं, उसमें यह नया नॉर्मल है कि लोकतंत्र पर भीड़तंत्र हावी हो, कानून पर दूसरे ढंग के कानून लागू हों। इसके साथ साथ एक और अहम सवाल जिसे उठाया है सहबा हुसैन ने। सहबा हुसैन gautam navlakha की पार्टनर हैं। gautam navlakha भीमा कोरेगांव मामले में जेल में बंद हैं। उन्होंने और बाकी लोगों ने मिलकर एक पत्र लिखा है। इस पत्र पर चर्चा होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस पत्र से ही पता चलता है कि किस तरह से भीमा कोरेगांव मामले में जो लोग गिरफ्तार हैं उन्हें बिना कोई कारण बताए अंडा सेल में डाल दिया गया है। gautam navlakha सहित छह लोग इस समय अंडा सेल में हैं भीमा कोरेगांव मामले में। सहबा ने जो पत्र लिखा है, जिस पर हम उनसे बात भी करेंगे, उससे एक चीज साफ होती है कि जेल में जो बुनियादी अधिकार होने चाहिए, जिस तरह से वह फोन पे लोगों से अभी बात कर पाते थे, परिजनों से बात हो पाती थी, वह सब कुछ बंद हो गया है। और साथ ही साथ जो चिंताएं सहबा ने की हैं, आइए सुनते हैं कि सहबा किन सवालों को उठा रही हैं हमारे बीच।
देखिए भाषा, मैं ये बताऊँगी कि कल ही स्टेटमेंट निकला है और बहुत अच्छी तरह कवर भी किया गया है। और ये जो एक एकदम से आर्बिट्ररी डिसीजन था, दो चीजें हमने रेज की हैं। सबसे बड़ी, बड़ा सेटबैक हमारे लिए ये है कि अचानक क्योंकि कोविड बेहतर होने की वजह से जेल खुली है मुलाकात के लिए, और उसी जैसे वो खुला तो इन्होंने तय किया कि हम फोन कॉल्स अब बंद कर देंगे। और ये जो डिसीजन है इससे हमें बहुत तकलीफ पहुँची है। सिर्फ गौतम और मेरी बात नहीं है, सारे भीमा कोरेगांव के हैं, मेनी प्रिजनर्स, उनके लिए भी ये बहुत बड़ा एक मुद्दा है, बहुत बड़ा मसला है जिसको हल करने। अब ये मैंने स्टेटमेंट या जो चिट्ठी लिखी वो इसलिए कि भाई हर बात के लिए क्या हम कोर्ट भागें। हमारा पेंडिंग है केस कोर्ट में, गौतम के दो पिटिशन अभी पेंडिंग है, लिस्टिंग हुई नहीं है। अब हम इसी चीज के लिए भागते रहे अगर कि भाई फोन दिलवा दीजिए, अरे भाई उनको क्यों बंद किया, हमें कोई रीजन नहीं दिया जाता इसमें कि क्यों उन्हें शिफ्ट किया गया। जब गौतम ने मुझे चौदह तारीख, चौदह तारीख से चार दिन पहले, दस तारीख शायद, उन्होंने फोन किया था वीडियो कॉल, तब उन्होंने मुझे कहा कि मेरे पांच जो को अक्यूज्ड हैं उनको शिफ्ट किया गया है अंडा सेल में, और शायद हम दूसरों को भी शिफ्ट करने का इरादा है जेल अथॉरिटीज का। फिर चौदह तारीख को गौतम का फोन आया सुबह और उन्होंने कहा देखो मुझे दो दिन पहले शिफ्ट किया गया, लेकिन सबसे बड़ी चिंता की बात यह है कि फोन कहा गया है मुझे कि ये मेरा आज लास्ट कॉल है।
तो वो बहुत परेशान थे और मैं भी चौंक गई थोड़ा कि ऐसे कैसे हो सकता है, क्योंकि हमें जाना इतना आसान नहीं है वहाँ, क्योंकि रूल्स भी बड़े सख्त हैं। You have to be directly related, आप उनके रिश्तेदार हो, आप उनकी बीवी हो, मैं कुछ भी नहीं हूँ इसमें से, वो मेरे साथी हैं और हम जीवन साथी हैं। तो अब ये समझना थोड़ा, और उसके लिए भी मैं कोर्ट जाऊं या किस तरह मैं जाकर, और 10 मिनट हमें मिलते हैं मुलाकात के। हम ये कह रहे हैं कि देखिए आप इसको ये या वो मत कहिए, आप कहिए कि जेल जरूर खुली है मुलाकात के लिए, लेकिन इतने प्रिजनर्स हैं वहां जो महाराष्ट्र से नहीं हैं, बाहर से हैं, उनकी फैमिलीज महाराष्ट्र में नहीं है, वो बाहर रहते हैं, और उम्र भी कई लोगों की ऐसी है कि वो पहुंच नहीं पाते हैं इतनी आसानी से, और बड़ी भीड़ लग जाती है वहाँ। 2000 प्रिजनर्स को मिलने 4000 लोग आते होंगे, तो आपको सुबह से लाइन में खड़ा होना होता है। तो इसीलिए मैंने ये स्टेटमेंट जारी किया। अब ये है कि हमें वजह नहीं मालूम, गौतम को भी नहीं मालूम कि क्यों शिफ्ट किया गया। एक रिपोर्टर ने स्टेटमेंट के बाद जब कोई अथॉरिटीज को फोन किया जेल में, तो उनसे कहा गया कि ये उनकी बेहतरी के लिए है, क्योंकि बैरक हमेशा क्राउडेड रहता है, यहाँ कम से कम हर एक का अपना सेल है, कंफाइनमेंट है, तो ये ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये कोई मैटर ऑफ कंट्रोवर्सी है ही नहीं कि उनको हमने डाला। ये नहीं बताया कि हाई सिक्योरिटी, अब उसका मतलब क्या हुआ भाषा, कि वो लाइब्रेरी नहीं जा सकते हैं, कैंटीन नहीं जा सकते, चाहे वो हफ्ते में एक ही बार क्यों ना हो। और जेल से बैरक से निकलते हैं जो 8 घंटे, तो वो खुली जगह घूम सकते हैं, वॉक कर सकते हैं। अब यहाँ ये है कि आप सेल से निकलिए, गौतम ने कभी ये नहीं कहा कि भाई मेरा दम निकालो सेल से मुझे, ये हम थोड़ा चौकन्ने हो गए क्योंकि गौतम ने बहुत अच्छी तरह समझाया भी है क्या हालात हैं वहां पर। तो वो बिल्कुल अंडा सेल के बाहर नहीं आ सकते हैं, वो सर्कल जो है उनका, और हाई वॉल्स अब आपको मिले हैं 8 फुट में भी सेल के बाहर सीमेंटेड, और आपके अतराफ दीवार खड़ी है। तो वो कह रहे थे मुझे कि एक मिनट की भी धूप हमें नहीं मिलती है, सूरज तो दिखता ही नहीं है, और पेड़ एक नहीं है, खुली जगह नहीं है, तो एक हेल्थ के लिए भी कंसिडरिंग his age, और पहले से ही थोड़ी वल्नरेबिलिटी तो रहती है जेल में आपके हेल्थ को लेकर। तो अब।
जी जी जी। चाहे मामला भीमा कोरेगांव मामले में बंद पंद्रह लोगों के बुनियादी अधिकारों का हो, उनके ऊपर जल्दी से जल्दी केस चलने और उनके परिजनों तक उनकी बात पहुंचने का हो, या फिर भारतीय लोकतंत्र पर भीड़ तंत्र, नफरती तंत्र के हावी होने का हो, इन सब पर आपका और हमारा सवाल उठाना, सतर्क निगाह बनाए रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देश अगर नफरत के सैलाब में चला गया तो हमारा, आपका और आने वाली पीढ़ी का भविष्य सब खतरे में हो जाएगा। शुक्रिया।